दिल्ली की हर खबर अपने मोबाइल पर पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए dilli dastak news चैनल को और हर लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
9 मार्च को दिल्ली हाई कोर्ट के डबल बेंच, जिसमें जस्टिस विपिन सांघी और रेखा पल्ली जी हैं, उन्होंने दिल्ली नगर निगम के रिटायर्ड और मौजूदा कर्मचारियों की व्यथा को सुनते हुए एक बहुत महत्वपूर्ण निर्देश तीनों नगर निगमों के आयुक्तों को दिया है, यानी कि तीनों एमसीडीज के कमिश्नर्स को इन पर्सन जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि टीचरों की, डॉक्टरों की, नर्सों की, सफाई कर्मचारियों की, अन्य अधिकारियों की जो मौजूदा वहां पे काम कर रहे हैं वो और रिटायर्ड कर्मचारियों की पेंशन एमसीडी ने कई महीनों से नहीं दी है। उन लोगों ने हड़ताल करके देख ली, बातचीत करके देख ली, मगर कोई उसका जो है समाधान नहीं निकला है। और अंततः दिल्ली हाई कोर्ट ने ये आदेश दिया है तीनों नगर निगमों में कि 5 अप्रैल तक इन सब की तनख्वाहें और पेंशन वो दे दें। और इस बात को ध्यान में रखें कि एमसीडी के वकीलों ने दिल्ली सरकार पे आरोप लगाने की कोशिश की, मगर दिल्ली सरकार का कोई बकाया ना होने की वजह से जो है ये निर्देश सीधा-सीधा एमसीडी कमिश्नर्स को दिया गया है। तो ये जो है जानकारी मैं आप लोगों को देना चाहता था कि इस वक्त नगर निगम के हालात बेहद बदतर हैं। दिल्ली के भाजपा के अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने सोचा था कि सिर्फ बहानेबाजी करके दिल्ली सरकार पे आरोप लगा के वे एमसीडी के काले कारनामों को ढक सकते हैं, मगर दिल्ली नगर निगम के 5 सीटों पे उपचुनावों के अंदर ये नतीजे आ गए हैं कि दिल्ली वालों ने उनकी बहानेबाजी को पूरी तरीके से ठुकरा दिया है और भाजपा को 5 में से 0 सीट जो है दी है। धन्यवाद।
सर ये मोटा मोटा कितना पैसा होगा वैसे?
ये जानकारी मुझे नहीं है, ये नगर निगमों के पास जानकारी होगी, मगर काफी पैसा है जो देना चाहिए। दिल्ली सरकार का मानना है कि उसको जल्द से जल्द जो है कर्मचारियों को भी और पेंशनधारियों के लिए भी बड़े मुश्किल हालात चल रहे हैं कि उनके लिए घर के किराए देने की, दवाइयों के, किसी भी चीज़ के जो है पैसे नहीं है। मेडिकल की सुविधाएं भी जो पेंशनर्स को मिलती थी वो भी एमसीडी ने कई जगह बंद कर दी है।
सर जो बकाया को लेके आपके वकील, दिल्ली सरकार के वकीलों ने जो अपना स्पष्टीकरण आज दिया कि हमारी तरफ कुछ भी बकाया नहीं तो हाई कोर्ट ने आज मान लिया तो इसका मतलब ये सारे वैसे आरोप लगते थे जो अब खत्म हो गए शायद कोर्ट की तरफ से।
आरोप तो देखिए वो अभी भी लगा सकते हैं, मगर वो निराधार आरोप हैं, ये बात जो है साबित होती है। ठीक है, धन्यवाद।